अभी आप देखो, हम कर रहे थे linear equation chapter. Question number two है solve x minus five equals to seven minus two x, ठीक है। सो इसे हम कैसे करते हैं, लेट्स सी, देखते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लिखते हैं सोल्यूशन और उसके बाद हम लिखते हैं क्या, वी हैव, वी हैव, ठीक है। उसके बाद हम लिखते हैं कॉमा, उसके बाद जो इक्वेशन हमें दिया हुआ है उसी इक्वेशन को हम लिखते हैं सेम टू सेम। सो यहाँ पे हमें दिया हुआ है x minus five equals to seven minus two x, ठीक है। लिखने के बाद हम इसे मार्क करेंगे इक्वेशन वन, हो गया। अब हम लिखेंगे और, ठीक है। अब देखो, जब हम सॉल्व करते हैं इक्वेशन को, linear equation को, तो जो x वाले टर्म्स होते हैं उन्हें हम हमेशा एक साइड पर, एक साइड पर लिखते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे x दिए हुए हैं, सो हम क्या करेंगे, हम x वाले जितने भी टर्म्स हैं सभी को एक साइड लिखेंगे, से suppose left hand side. So यहाँ पे हम लिखेंगे x, ठीक है। अब क्या देखो आप कि जो माइनस टू एक्स है इक्वल टू के राइट हैंड साइड पर, उसे जब हम इक्वल टू पार कर दूसरे साइड लिखेंगे, ठीक है, सो दूसरे साइड जब हम उसे लिखेंगे तो वो उसका साइन चेंज होगा। तो क्योंकि ये माइनस साइन है, इस साइड जाने से ये होगा plus two x equals to seven. अब ये माइनस फाइव जो लेफ्ट हैंड साइड था इक्वेशन का, वो अगर राइट हैंड साइड जाएगा तो उसका भी साइन चेंज होगा। सो ये क्या होगा, माइनस फाइव हो जाएगा प्लस फाइव, ठीक है। अब नेक्स्ट लाइन में आप देखो और two x plus x, so ये होगा थ्री एक्स, ठीक है, equals to seven plus five क्या होता है, ट्वेल्व, ठीक है, हो गया। अब हम लिखेंगे नेक्स्ट लाइन और x equals to twelve divided by three, so three one ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा twelve, so x equals to four. ये है आपका आंसर, ठीक है।